नमस्कार दोस्तों, मैं सन्नी शर्मा फिर से हाजिर हूँ अपने चैनल SUNNY NATH पर स्वागत करता हूँ सभी भाइयों का। आज मैं फिर से हाजिर हूँ एक नई जानकारी के साथ। गुरु गोरखनाथ जी की जब कृपा एवं उनकी साधना सिद्धि करते हैं तो उसमें जो परीक्षा है वो कैसे कैसे लगती है, उन परीक्षा में आपको क्या क्या दिक्कत आती है, मैं इस वीडियो में बताऊंगा। और सबसे पहले निवेदन यही रहता है कि अगर आप नेम आप मेरे चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिटर हो, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना। तीन मेरे चैनल है गुरु गोरखनाथ शिव गोरक्ष नौ चासी सिद्ध। किसी भी प्रकार की सिद्ध तंत्र संबंधी सामग्री लेनी है या अपने वो बोलते साधना सिद्धि के लिए कोई माला लेनी है तो आप किसी भी चैनल के ऊपर माई प्रोडक्ट प्ले लिस्ट देख सकते हो। और सबसे ज़्यादा लाइव स्ट्रीमिंग SUNNY NATH पर तो लाइव चैट में जुड़ के साधना संबंधित क्वेश्चन पूछ सकते हो आप मेरे को। और किसी के घर में दुख तकलीफ है, उसकी चौकी बांध दी गई है या गुरु के द्वारा अधूरा ज्ञान दिया है या घर में दुख तकलीफ आप कटवा सकते हो, आप चाहे हवन करवाओ चाहे कुछ भी करवाओ, तो उसका जो जनरल भोग प्रसाद है, जो खर्चा वो आपको देना पड़ेगा। मेरे मुख से कोई साधना लेनी है, मैंने जो दी हुई है, आदेश करवाने तो उसके लिए भी आपको भोग प्रसाद पहले भेजना पड़ेगा, फिर ही आपकी साधना आपके ऊपर अप्लाई होगी। मेरा काम इंटरनेट पे सिर्फ आपको जानकारी देना, एजुकेशन पर्पज़ के लिए वीडियो बनाए थे, आपने सिर्फ समझने और जानकारी के अंडर रह के करने, मेरा काम सिर्फ इन्फॉर्मेशन देना। और इंटरनेट की दुनिया में कोई मेरा गुरु नहीं है, कोई मेरा गुरु भाई नहीं है। इंटरनेट पे अगर कोई बोलता भी है तो आप लोगों ने किसी का विश्वास नहीं करना। मेरे सिर्फ चार चैनल है जिनमें चिल्ला चिल्ला के बोलता हूँ, SUNNY NATH, guru gorakhnath, shivgoraksh, नौ नाथ चौरासी सिद्ध, ये चार ही मेरे चैनल है। और बाकी की जितनी इन्फॉर्मेशन है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स है। इसके अलावा मेरा कोई चैनल नहीं है और इसके अलावा मैं किसी को सपोर्ट नहीं करता हूँ। तो कोई पैसे मांगता है आपसे मेरे नाम पे तो आपने किसी को कुछ नहीं देना। और जो बाकी की डिटेल है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने मेंशन करी, स्क्रीन के ऊपर आपके ऊपर मेरी इन्फॉर्मेशन आ रही है। कार्य करवाते कुछ भी कराते जो भोग प्रसाद है वो आपको देना ही पड़ता है। और जो कुछ भी करना है गुरु सन्निधि में करना है, क्योंकि गुरु के बिना कभी भी गति नहीं है। गुरु अगर आपने नहीं बनाया तो आपकी साधना सिद्धि सफल नहीं हो पाती है। तो अब मैं आता हूँ टॉपिक के ऊपर। गुरु गोरखनाथ जी की कृपा पाना चाहते हो या साधना सिद्धि में जो परीक्षा है वो कौन कौन सी परीक्षा आपकी लगती है और कौन कौन सी परीक्षा कौन कौन सी पड़ाव आपने पार करने हैं। तो सर्वप्रथम सबसे पहले निवेदन ही होता है मेरा कि चैनल पे अगर पहले आए हो, फर्स्ट टाइम आ रहे हो, तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना, ताकि इन फ्यूचर जो भी वीडियो अपलोड करता हूँ वो आप तक पहुँचे। और नोटिफिकेशन पे भी आप करना बोलते क्लिक कर लेना बेल आइकन पे। और उसके अलावा आप जो मेरे वीडियो देखते हो तो इनको शेयर ज़रूर करना अगर आपको अच्छे लगते हैं। तो गुरु गोरखनाथ महाराज की कृपा साधना सिद्धि में जो परीक्षा है, देखो अगर आप गुरुमुखी चल रहे हो या आप सिंपली जो बोलते हैं ना इंटरनेट पर मंत्र है एक ओम शिव गोरक्षा जप करते हो या ओम गुरु गोरखनाथाय नमः आप जप करते हो, कई प्रकार के गुरु मंत्र लोगों ने बना दिए, अगर आप उनका प्रयोग करते हो तो उसमें उस दौरान आपकी सर्वप्रथम जो सबसे पहले जो आपकी परीक्षा लगी तो सबसे पहले आपकी बात जो आएगी गुरु गोरखनाथ महाराज चेक करें, सबसे पहले अटैक करेंगे आपकी काम वासना के ऊपर। तो पहली परीक्षा आपने काम वासना जो पड़ाव है वो पड़ाव आपने निकालना है। दूसरी बात है, जब साधना आप कर रहे हो गुरु गोरखनाथ महाराज की, तो साधना में आपको बड़ी विचित्र विचित्र चीज़ें दिखेंगी जिनमें आपको चौरासी लाख योनियाँ होती हैं। कुछ ऐसे जानवर और ऐसे झरने, ऐसे पहाड़ और ऐसे मंत्र दिखाई देंगे जो विलुप्त हो चुके हैं। विलुप्त मीन कि वो आपको सिर्फ सपनों के माध्यम से ही, जो आपकी चेतन और अवचेतन वो बोलते हैं जो मन होता है, जो वो ही आपका देख सकेगा, आप उनको नहीं ढूंढ पाओगे, क्योंकि संसारिक जीवन में एवं कलयुग में आपको वो चीज़ें नहीं देखने को मिलती हैं। तीसरी बात है, गुरु गोरखनाथ महाराज के गण आते हैं, गण वो बोलते हैं ना, उनकी गण आते हैं, वो ही नारी का रूप लेके आपके साथ ये संभोग वगैरह करने की कोशिश करते हैं। तो उसी के द्वारा आपको एनर्जी मिलती है। कुछ संभोगों से आपका शक्तिपात होता है, कुछ से आपका वीर्य पतन होता है, जिसके कारण आपकी साधना में एवं आपकी क्षमता और आपकी कैपेबिलिटी वहाँ पे देखी जाती है कि आपकी साधना सिद्धि में क्या कैपेबिलिटी है और कितना समय आपको लगता है। रही बात गुरु गोरखनाथ महाराज की कृपा, कृपा पाने की और उनकी साधना सिद्धि की, तो मैं आपको बता दूं गुरु गोरखनाथ महाराज की सिद्धि तो देखो, मैंने ये नहीं बोल सकता कि सिद्धि नहीं होती, चलो उनकी कृपा होती, जो कृपा वही सिद्धि है, लेकिन ये कृपा बहुत ही ज़्यादा परीक्षा लेने के बाद करते हैं। परीक्षा में ये आपको दुख भी देंगे, तकलीफ भी देंगे, और आपको जो इनकी साधना करते वक्त आपके मन में जो जो इच्छाएं होंगी उन इच्छाओं के विपरीत ही आपके साथ सारा कार्य होना है। जब आपको पूर्ण रूप से आप इनका जो संकल्प निभा दोगे, उसके बाद आपकी जो इच्छाएं हैं वो पूर्ण रूप से पूर्ण होती हैं, आपको दिखाई देंगी। गुरु गोरखनाथ महाराज की जब आप पूजा करते हो, साधना सिद्धि करते हो, तो उसमें आपके घर में वो बोलते हैं ना कि किसी प्रकार का दुख तकलीफ एवं विपदा आ सकती है। आपकी माइंड स्टेबिलिटी भी सदगुरु महाराज के द्वारा चेक करी जाती है कि ये बंदा एकदम से अगर कोई चीज़ आती है तो बौखला तो नहीं जाता, या ये कैसा स्टेप उठाता है। ये सारी चीज़ें साधना सिद्धि में आपको होंगी। तो इकतालीस दिन का आप संकल्प लेते हो, इकतालीस दिन में ही ये सारी चीज़ें आपके साथ हो जानी है। छत्तीसवें और सैंतीसवें दिन के बाद आपको गुरु गोरखनाथ महाराज के कभी भी दर्शन हो सकते हैं एवं उनके द्वारा जो आपको सिद्धि प्रदान करनी है वो सपनों के माध्यम से आपको प्रत्यक्षीकरण एवं सपनों के माध्यम से आपको वो सिद्धि प्रदान हो जाती है। अब बात आती है कि ये सिद्धि प्रदान हुई है, वो आपका गुरु ही आपको समझा सकता है कि आपको स्वप्न में क्या दिखा, या कोई जानकार से आप पूछते हो वही आपको बताएंगे। उस आधार से आपको वो सिद्धि मिली है, उस सिद्धि का उपयोग करके आप जन कल्याण कर सकते हो एवं जनता की सेवा कर सकते हो एवं सतगुरु महाराज गुरु गोरखनाथ का गुणगान एवं उनका प्रचार एवं उनके चरणों में आप और पब्लिक को भी जोड़ सकते हो। तो ये जो है मूल परीक्षाएं हैं जो गुरु गोरखनाथ महाराज की साधना में लगती है। ये परीक्षाएं हर इंसान को देनी पड़ती है। जब तक आपका जीवन है बार बार आपकी परीक्षा होगी। हर नई साधना सिद्धि में आपको नए प्रकार की परीक्षा देनी पड़ती है। सो होपफुली मेरे द्वारा दी गई जानकारी स्पष्ट और अच्छी लगी हो। मेरे चारों चैनल को सपोर्ट करना, सबसे ज़्यादा लाइव स्ट्रीमिंग SUNNY NATH पे लेता हूँ। किसी प्रकार की सिद्ध सामग्री के लिए एवं किसी प्रकार का कार्य करवाना, चौकी खलवानी या बंधन है, सवारी लेना चाहते हो, गुरु मंत्र लेना चाहते हो, गुरु मंत्र गुरु पूर्णिमा को मिलता है। बाकी किसी प्रकार का कार्य करवाना, हवन करवाना है तो जो खर्चा रहेगा वो आपको ही देना पड़ेगा। और इंटरनेट पर कोई मेरा गुरु भाई नहीं और कोई गुरु नहीं है, तो किसी के पीछे नहीं लगना। आदेश आदेश, जय गुरु।